राम मंदिर में आने वाले छह सबसे अनोखे उपहार। नंबर छह, दो सौ किलो लड्डू। राम मंदिर के लिए श्री कृष्ण जन्मभूमि मथुरा से 200 किलो लड्डू अयोध्या भेजे जाएंगे, जो कि करीब 1.11 लाख लड्डू हुए। यह लड्डू खास मेवा मिश्री केसर से तैयार किए जाएंगे, जो कि बहुत स्वादिष्ट होंगे। नंबर पांच, 108 फीट लंबी अगरबत्ती। राम मंदिर के लिए लोगों ने कई सारी चीजें भेजी है, इन्हीं में से एक है 108 फीट लंबी अगरबत्ती इतिहास में पहली बार देखी गई। ये अगरबत्ती बहुत ही सुंदर और विशाल है, जिसका वजन करीब 3600 किलो है। इस धूप बत्ती को गुजरात से अयोध्या सड़क के रास्ते से भेजा गया है। इसे बनाने के लिए कई महीनों का समय लगा है। मीडिया द्वारा बताया गया इस अगरबत्ती की कीमत पांच लाख रुपए है और बताया जा रहा है कि यह अगरबत्ती डेढ़ से दो महीने तक लगातार जलेगी। नंबर चार, चौवालीस फीट ऊंचा ध्वज दंड। राम मंदिर के शिखर पर अहमदाबाद में बना चौवालीस फीट ऊंचा ध्वज दंड लगाया जाएगा। इसका वजन करीब साढ़े पांच टन है। इसे बनाने में नौ महीने का समय लगा था। पांच जनवरी को गुजरात के सीएम भूपेंद्र पटेल ने इस चौवालीस फीट के ध्वज दंड को अयोध्या के लिए ले जाया गया। नंबर तीन, सबसे बड़ा दिया। राम मंदिर के स्थापना के दिन पूरे भारत देश में दीपक जलाए जाएंगे, लेकिन एक दीपक ऐसा है जो काफी खास माना जा रहा है। वडोदरा के रहने वाले किसान अरविंद मंगल भाई पटेल ने 1100 किलो वजन का एक विशाल दीपक तैयार किया है। इस दीपक को बनाने में करीब 500 किलो मिट्टी और पंचधातु जैसे सोना, चांदी, तांबा, जस्ता और लोहा का इस्तेमाल किया गया है। बताया जा रहा है कि इस दीपक में 850 लीटर घी डाला जा सकता है। इसकी कीमत तकरीबन सात करोड़ रुपए है। यह दिया 18 जनवरी को तैयार हो जाएगा, जो दिखने में अधिक सुंदर और विशाल है। नंबर दो, 2100 किलो का घंटा। राम मंदिर में 2100 किलो का घंटा लगाया जाएगा, जो मंदिर की सुंदरता को और बढ़ाएगा। इसे बनाने में करीब दो साल का समय लगा है। इसे अष्टधातु से तैयार किया गया है और इस घंटे की ऊंचाई छह फीट और चौड़ाई चार से पांच करीब फीट है। बात की जाए इसकी कीमत की, जो है तकरीबन दस लाख रुपए। इस घंटे से निकलने वाली आवाज काफी दूर तक सुनाई देगी। नंबर एक, मंदिर के लिए ताला चाबी। अलीगढ़ के ताला बनाने वाले सत्य प्रकाश शर्मा ने 10 फीट ऊंचे, साढ़े छह फीट चौड़े, साढ़े नौ इंच मोटे और 400 किलो वजनी ताला चाबी तैयार किया है। उन्होंने कहा, यह दुनिया का सबसे बड़ा ताला और चाबी है। मैंने इसे राम मंदिर ट्रस्ट को उपहार में दिया है ताकि इसे मंदिर में ताला लगाने के रूप में इस्तेमाल किया जा सके। ऐसे ही पूरे भारतवर्ष में राम मंदिर की स्थापना के लिए देश भर से लोगों ने दान किया है। कई लोगों ने राम मंदिर के लिए बहुत सारी विशेष पूजा सामग्री और भोग के लिए व्यंजन भेजे हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसे और वीडियो को देखने के लिए फॉलो करें।